जब कोई सेंटेंस हो जिसके लास्ट में हैं, हूँ, हो, पढ़ते हो, पढ़ रहे हो, ऐसे करके जो प्रेजेंट टेंस में होता है, जो वर्तमान काल में होता है, जो इस समय काम हो रहा होता है, उसके प्रयोग के लिए मैंने कल इज एम आर के द्वारा जो सेंटेंस बनते हैं बिना वर्ब वाले, वो वीडियो मैं बना चुका हूं, उन्हें आप देख लीजिए जो प्रेजेंट टेंस में है। और तीनों टाइप के एसर्टिव सेंटेंसेस, अफर्मेटिव जिनको कहते हैं, साधारण वाक्य, निगेटिव सेंटेंस और इंट्रागेटिव सेंटेंस। इंट्रागेटिव सेंटेंस दो टाइप का होता है, जिसमें क्या कुछ सेंटेंस में पहले लिखा होता है और कुछ सेंटेंसेस में बीच में लिखे होते हैं। तो ये सब मैं इज I am R के प्रयोग में बता चुका हूं। आज लीजिए मैं वाज और वेयर के बारे में बता रहा हूं, जो पास्ट टेंस में होता है, जो समय निकल गया है उस समय के बारे में अगर कोई बात आप कहते हैं, लेकिन अभी हम वही शब्द बता रहे हैं, वही सेंटेंस बना रहे हैं जिनमें वर्ब नहीं है, कोई कार्य नहीं हो रहा है, केवल एक बात है जहां पर वाज वेयर का प्रयोग होगा। जब हम क्रिया वाले शब्द जोड़ेंगे उसमें सेंटेंस में, तब हम कुछ और भी बताएंगे, लेकिन हम धीरे धीरे करके आगे बढ़ रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और छोटे छोटे बच्चों को अवश्य दिखाइए। आज जो है बता रहे हैं use of was and were, ये आपको आज बताने के उसमें हैं हम। और देखिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए जिससे बच्चों को फायदा मिले। हम्म। तो इनका प्रयोग हम कब करते हैं? जब हिंदी में कोई बात आपके मन में आए जो पास्ट टेंस की हो, जो बीत गया समय है, उस समय की कोई बात आपको याद आती है, तब हम वहां पर हेल्पिंग वर्ब की जगह पर वाज और वेयर का प्रयोग करते हैं। अब वाज कहां कहां करते हैं और वेयर कहां कहां करते हैं, ये बात आपको ध्यान रखनी है। ये हेल्पिंग वर्ब है, मेन वर्ब नहीं होता है। ऐसे सेंटेंस को मैं आज बताने जा रहा हूं। जब कोई सेंटेंस हो जिसके लास्ट में हैं, हूं, हो, पढ़ते हो, पढ़ रहे हो, ऐसे करके जो प्रेजेंट टेंस में होता है, जो वर्तमान काल में होता है, जो इस समय काम हो रहा होता है, उसके प्रयोग के लिए मैंने कल इज एम आर के द्वारा जो सेंटेंस बनते हैं बिना वर्ब वाले, वो वीडियो मैं बना चुका हूं, उन्हें आप देख लीजिए जो प्रेजेंट टेंस में है और तीनों टाइप के एसर्टिव सेंटेंसेस, अफर्मेटिव जिनको कहते हैं, साधारण वाक्य, निगेटिव सेंटेंस और इंट्रागेटिव सेंटेंस। इंट्रागेटिव सेंटेंस दो टाइप का होता है, जिसमें क्या कुछ सेंटेंस में पहले लिखा होता है और कुछ सेंटेंसेस में बीच में लिखे होते हैं। तो ये सब मैं is I am R के प्रयोग में बता चुका हूँ। आज लीजिए मैं was और were के बारे में बता रहा हूँ, जो पास्ट टेंस में होता है, जो समय निकल गया है उस समय के बारे में अगर कोई बात आप कहते हैं, लेकिन अभी हम वही शब्द बता रहे हैं, वही सेंटेंस बना रहे हैं जिनमें वर्ब नहीं है, कोई कार्य नहीं हो रहा है, केवल एक बात है जहाँ पर was were का प्रयोग होगा। जब हम क्रिया वाले शब्द जोड़ेंगे उसमें सेंटेंस में, तब हम कुछ और भी बताएँगे, लेकिन हम धीरे धीरे करके आगे बढ़ रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और छोटे छोटे बच्चों को अवश्य दिखाइए। आज जो है बता रहे हैं use of was and were, ये आपको आज बताने के उसमें हैं हम। और देखिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए जिससे बच्चों को फायदा मिले। हम्म। तो इनका प्रयोग हम कब करते हैं? जब हिंदी में कोई बात आपके मन में आए जो पास्ट टेंस की हो, जो बीत गया समय है, उस समय की कोई बात आपको याद आती है, तब हम वहाँ पर हेल्पिंग वर्ब की जगह पर was और were का प्रयोग करते हैं। अब was कहाँ कहाँ करते हैं और were कहाँ कहाँ करते हैं, ये बात आपको ध्यान रखनी है। ये हेल्पिंग वर्ब है, मेन वर्ब नहीं होता है। ऐसे सेंटेंस को मैं आज बताने जा रहा हूँ। जब कोई सेंटेंस हो जिसके लास्ट में हैं, हूँ, हो, पढ़ते हो, पढ़ रहे हो, ऐसे करके जो प्रेजेंट टेंस में होता है, जो वर्तमान काल में होता है, जो इस समय काम हो रहा होता है, उसके प्रयोग के लिए मैंने कल is M R के द्वारा जो सेंटेंस बनते हैं बिना वर्ब वाले, वो वीडियो मैं बना चुका हूं, उन्हें आप देख लीजिए जो प्रेजेंट टेंस में है और तीनों टाइप के एसर्टिव सेंटेंसेस, अफर्मेटिव जिनको कहते हैं, साधारण वाक्य, निगेटिव सेंटेंस और इंट्रागेटिव सेंटेंस। इंट्रागेटिव सेंटेंस दो टाइप का होता है, जिसमें क्या कुछ सेंटेंस में पहले लिखा होता है और कुछ सेंटेंसेस में बीच में लिखे होते हैं। तो ये सब मैं is I am R के प्रयोग में बता चुका हूँ। आज लीजिए मैं was और were के बारे में बता रहा हूँ, जो पास्ट टेंस में होता है, जो समय निकल गया है उस समय के बारे में अगर कोई बात आप कहते हैं, लेकिन अभी हम वही शब्द बता रहे हैं, वही सेंटेंस बना रहे हैं, जिनमें वर्ब नहीं है, कोई कार्य नहीं हो रहा है। केवल एक बात है जहाँ पर वाज वेयर का प्रयोग होगा। जब हम क्रिया वाले शब्द जोड़ेंगे उसमें सेंटेंस में, तब हम कुछ और भी बताएँगे, लेकिन हम धीरे धीरे करके आगे बढ़ रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और छोटे छोटे बच्चों को अवश्य दिखाइए। आज जो है, बता रहे हैं use of was and were. ये आपको आज बताने के उसमें हैं हम, और देखिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए जिससे बच्चों को फ़ायदा मिले। हम्म। तो इनका प्रयोग हम कब करते हैं? जब हिंदी में कोई बात आपके मन में आए जो पास्ट टेंस की हो, जो बीत गया समय है, उस समय की कोई बात आपको याद आती है, तब हम वहाँ पर हेल्पिंग वर्ब की जगह पर वाज और वियर का प्रयोग करते हैं। अब वाज कहाँ कहाँ करते हैं और वियर कहाँ कहाँ करते हैं, ये बात आपको ध्यान रखनी है। ये हेल्पिंग वर्ब है, मेन वर्ब नहीं होता है। ऐसे सेंटेंस को मैं आज बताने जा रहा हूँ। जब कोई सेंटेंस हो जिसके लास्ट में हैं, हूँ, हो, पढ़ते हो, पढ़ रहे हो, ऐसे करके जो प्रेजेंट टेंस में होता है, जो वर्तमान काल में होता है, जो इस समय काम हो रहा होता है, उसके प्रयोग के लिए मैंने कल इज एम आर के द्वारा जो सेंटेंस बनते हैं बिना वर्ब वाले, वो वीडियो मैं बना चुका हूं, उन्हें आप देख लीजिए जो प्रेजेंट टेंस में है। और तीनों टाइप के एसर्टिव सेंटेंसेस, अफर्मेटिव जिनको कहते हैं, साधारण वाक्य, निगेटिव सेंटेंस और इंट्रागेटिव सेंटेंस। इंट्रागेटिव सेंटेंस दो टाइप का होता है, जिसमें क्या कुछ सेंटेंस में पहले लिखा होता है और कुछ सेंटेंसेस में बीच में लिखे होते हैं। तो ये सब मैं इज I am are के प्रयोग में बता चुका हूं। आज लीजिए मैं वाज और वेयर के बारे में बता रहा हूं, जो पास्ट टेंस में होता है, जो समय निकल गया है उस समय के बारे में अगर कोई बात आप कहते हैं, लेकिन अभी हम वही शब्द बता रहे हैं, वही सेंटेंस बना रहे हैं जिनमें वर्ब नहीं है, कोई कार्य नहीं हो रहा है, केवल एक बात है जहाँ पर वाज वेयर का प्रयोग होगा। जब हम क्रिया वाले शब्द जोड़ेंगे उसमें सेंटेंस में, तब हम कुछ और भी बताएँगे, लेकिन हम धीरे धीरे करके आगे बढ़ रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और छोटे छोटे बच्चों को अवश्य दिखाइए। आज जो है बता रहे हैं use of was and were. ये आपको आज बताने के उसमें हैं हम, और देखिए channel को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए जिससे बच्चों को फायदा मिले। हम्म। तो इनका प्रयोग हम कब करते हैं? जब हिंदी में कोई बात आपके मन में आए जो पास्ट टेंस की हो, जो बीत गया समय है, उस समय की कोई बात आपको याद आती है, तब हम वहां पर हेल्पिंग वर्ब की जगह पर वाज और वियर का प्रयोग करते हैं। अब वाज कहां कहां करते हैं और वियर कहां कहां करते हैं, ये बात आपको ध्यान रखनी है। ये हेल्पिंग वर्ब है, मेन वर्ब नहीं होता है। ऐसे सेंटेंस को मैं आज बताने जा रहा हूं।